नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं rk trading। तो दोस्तों तारीख है 25 जून 2023 और यहाँ पे 26 जून 2023 सोमवार के लिए दोस्तों bank nifty और निफ्टी दोनों का एनालिसिस लेकर आपके सामने मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सबसे पहले bank nifty को देख लेते हैं। और देखिए bank nifty ने जो लास्ट फ्राइडे को काम किया कुछ खास नहीं, हालांकि निगेटिव ही है, लेकिन आप देखें तो एक सीमित दायरे में ही इसने कारोबार किया। आप देख रहे हैं ये रेंज कितना छोटा सा एक रेंज बनाया, ऊपर की तरफ में 43,850 पकड़ के चले और नीचे की तरफ में अगर पकड़ते 43,600 के आसपास में इसमें घूमता रहा। हालांकि एक बार इसने लो लगाया था 43,520 के आसपास, उसके नीचे नहीं जा पाया। तो अभी आप समझिए इस बात को कि जब तक 43,500 के नीचे, एक चीज तो अब आपको समझ में आ गया कि 43,500 के नीचे जब तक ये नहीं जाए, अभी हमको इसमें गिरावट के आसार, बड़े गिरावट इसके नीचे आएगा 43,500 के नीचे, ठीक है, क्योंकि आप यहीं पर से लास्ट टाइम किए। अब इसके पास जो गैप बचता है वो 150 पॉइंट का गैप, अगर ये गैप फिल हो गया, ये 43,350 वाला है, आप ध्यान से देखिए 43,350 का गैप आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, यानी कि टोटल 150 पॉइंट। अब ये 350 कौन सा लेवल है, तो आप पीछे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे 20 तारीख को ये लो लगाया था 350, तो 43,500 के नीचे निकलने में तो आपको पता है सेलिंग बन जाएगा, तो 43,500 के नीचे आप यहाँ पर सेल कर लीजिए। लेकिन यहाँ पे एक लेकिन आता है कि क्या उसके पहले भी सेल किया जा सकता है, तो जी हाँ, 43,550 के नीचे आने पे भी आप सेल कर सकते हैं। तब इस कंडीशन में देखिए एक सेलिंग लेवल ये है, दूसरा सेलिंग लेवल ये है, ठीक है, इस दोनों के नीचे सेल करेंगे तब आपको टारगेट सीधा सीधी 43,450 से 43,350, याद रहे ये वाला लेवल 350 तक आएगा। तो यहाँ से 150 से 200 पॉइंट का तो रैली बन गया। अब ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, आपको ध्यान से सुनना है ये बात, इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, एक बार यहाँ बाउंस कर सकता है, लेकिन आपने प्रॉफिट बुक कर लेना, इस जगह पे कुछ सोचना नहीं, यहाँ के आने के बाद आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है। और अगर ये बाउंस किया तो करने देंगे, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। अगर ये दोबारा से फिर से मान लेते यहाँ से ये बाउंस किया और फिर से ये 43,350 के नीचे निकल गया, तो फिर हम सेल साइड में री एंट्री कर लेंगे। देन अब आप चूंकि सेल साइड में ही है 43,450 से 350 के टारगेट के लिए, तो एक बार तो आपने पुट ऑप्शन तो लेना ही लेना है, तो आप 43,400 का स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन ले लेंगे। लेकिन अगर ये दोबारा से 43,350 के नीचे फिर निकलता है तो फिर आप 43,300 का भी पुट ऑप्शन लेके बैठ सकते हैं, कैरी कर सकते हैं। क्लियर है ना?
तो ये दो चीजें आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, तैतालीस तीन सौ के नीचे, तीन सौ पचास के नीचे निकल जाएगा तो नेक्स्ट टारगेट फिर कितना बनेगा, फिर तो आपके पास राउंड नंबर का ही टारगेट बचता है दोस्तों, जो कि आपको तैंतालीस हजार का बनता है। ये आपका टारगेट लेवल बनेगा तैंतालीस हजार, अगर ये तैंतालीस तीन सौ पचास के नीचे निकलता है तो ठीक है। ये हुआ सेल साइड का व्यू। अभी देखिए ये होता क्या है कि अभी चूंकि मार्केट डाउन ट्रेंड में, तो इसलिए ये ऊपर बाउंस तो करता है, फिर सेल ऑन राइज होता है, फिर बाउंस तो करता है, फिर सेल ऑन राइज होता है, फिर बाउंस करता है, फिर सेल ऑन राइज होता है। इसी तरह से आपको ये ध्यान रखना है बाय साइड में। अगर मान लीजिए कि यहीं पर से ये अब कह रहा है कि नहीं जाएंगे, एक इन केस अगर ये यहीं से ऊपर की तरफ भागता है तो आपको एक छोटा सा ट्रेंड लाइन का रुकावट है, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन को हम ड्रॉ कर लेंगे ऐसे। इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलता है तैंतालीस सात सौ पचास के ऊपर, देन आपको एक मूवमेंट बनेगा, ठीक है, तैंतालीस सात सौ पचास के ऊपर। इसके ऊपर निकलते के साथ आपको बाइंग बन जाएगा, लेकिन क्या उसके पहले भी बाइंग आ सकता है? तो हाँ, आपको ये ध्यान रखना है कि तैंतालीस छह सौ पचहत्तर से तैंतालीस हजार सात सौ के ऊपर निकलेगा तो आप यहाँ पे भी बाय कर सकते हैं, थोड़ा रिस्क लेके। इस कंडीशन में आपको टारगेट पहला वाला तैंतालीस आठ सौ का बनेगा, ये छोटा वाला टारगेट तैंतालीस आठ सौ का, ठीक है। अब ये जो ऊपर का लेवल है तैंतालीस आठ सौ पचास, ये ध्यान रखना है कि तैंतालीस आठ सौ पचास के ऊपर निकलने के बाद जो टारगेट बनेगा आपको तैंतालीस नौ सौ से लेके चौवालीस हजार तक के टारगेट बनेगा। हालांकि लास्ट टाइम अगर हाई देखा जाए, हम लोग जो थर्सडे को हाई देखे तो वो चौवालीस पचास के आसपास का हाई मारा था इसने, चौवालीस बयालीस का है ना, चौवालीस हजार बयालीस का, तो वहां तक एक बार ये क्लेम कर सकता है। आप कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो जरूर कॉल ऑप्शन ले सकते हैं इस कंडीशन में तैंतालीस हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर जाएगा तो कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। अब अगर ये चौवालीस एक सौ के ऊपर सस्टेन कर जाए, मान लेते हैं सस्टेन कर जाए, तब आपको यहाँ पर से बिग मूवमेंट बनेगा ऊपर के साइड में, अच्छा लेवल बनेगा अप साइड में, ठीक है, चौवालीस हजार एक सौ के ऊपर। फिर आप ये चौवालीस हजार पांच सौ तक की यात्रा कर सकते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। तो ये है bank nifty का एक नॉर्मल कंडीशन में दोस्तों व्यू। मान लेते हैं कि अगर ये गैप अप और गैप डाउन हो जाए, चलिए ठीक है, मान लेते हैं ये गैप अप और गैप डाउन हो जाए, तब तो गैप अप होने के कंडीशन में, गैप अप होने के कंडीशन में यहाँ से 400 पॉइंट 500 पॉइंट की बात करते हैं तो ये कहीं ना कहीं चौवालीस हजार के आसपास में गैप अप हो सकता है, चौवालीस हजार या चौवालीस हजार एक सौ, ये डायरेक्टली इस लेवल पर ही गैप अप खुल सकता है, एक चांस ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या है, अभी चूंकि मार्केट का ट्रेंड निगेटिव है तो सेल ऑन राइज करना है हमें, तब तक बाय के साइड में नहीं बैठना है जब तक ये चौवालीस एक सौ के ऊपर क्लोज ना करे, तब तक हमें इसमें भी बाय साइड का व्यू नहीं रखेंगे, सेल ऑन राइज करेंगे। चौवालीस एक सौ से चौवालीस हजार के आसपास में अगर ये डायरेक्टली ओपन होता है तो आप सेल का ही बटन दबाएंगे। टारगेट नीचे की साइड में आपको तैंतालीस हज़ार नौ सौ से लेके तैंतालीस हज़ार छह सौ तक का टारगेट आपको बन सकता है। आप पुट ऑप्शन लेना चाहें तो चौवालीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शन लेके चल सकते हैं, ठीक है। इंडेक्स नीचे तो ये पुट ऑप्शन ऊपर। मैं इन्फॉर्मेशन दे दूं कि मेरा इंट्राडे TRADING कोर्स का इनरोलमेंट स्टार्ट है दोस्तों जुलाई 2023 बैच के लिए। 8 जुलाई 2023 लास्ट डेट है इनरोलमेंट का और 10 जुलाई 2023 से बैच स्टार्ट हो रहा है। तो आप मेरे मोबाइल ऐप के थ्रू इनरोलमेंट ले सकते हैं। आगे बढ़ता हूँ, ये गैप अप के बाद अब हम लोग गैप डाउन की बात करेंगे दोस्तों। तो गैप डाउन में किस लेवल पे ये ओपन होना चाहिए, देखिए चांस है मार्केट अगर निगेटिव ही रहा और गैप डाउन ओपन हो गया तो इसी तरह से या तो तैंतालीस हज़ार पर अगर ओपन हो जाए तो आपको यहाँ पे किसी से पूछना नहीं है, बाय करना है। अगर ये तैंतालीस हज़ार एक सौ पर ओपन हो जाए तो यहाँ पे भी बाय करेंगे डायरेक्टली गैप डाउन पर। तैंतालीस हज़ार तीन सौ पर ओपन हो जाता है तो आप यहाँ पे भी बाय कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कंडीशन है यहाँ पे कि अगर बाय किया और ये नीचे आ गया तो आपको नीचे की साइड में क्वांटिटी और ऐड करना होगा बाय साइड में, यानी बेसिकली तैंतालीस हज़ार से तैंतालीस तीन सौ के आसपास ओपन होता है तो आपको बाय करके चलना होगा। टारगेट तैंतालीस हज़ार चार सौ से लेके तैंतालीस हज़ार सात सौ तक का टारगेट आपको बनेगा। क्लियर है? एक बार आपको तैंतालीस पाँच सौ के आसपास में प्रॉफिट पहले बुक करना होगा, क्योंकि तैंतालीस तीन सौ से जैसे बाउंस होगा चार सौ पाँच सौ, चूंकि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बन रहा है तो यहाँ पर आके एक बार अटक सकता है, ये ध्यान रखना है। कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो जरूर कॉल ऑप्शन लीजिएगा तैंतालीस हज़ार तीन सौ के ही स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर चलेगा तो ये कॉल ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। क्लियर? ये है bank nifty का व्यू। इसी हिसाब से हम लोग जरा निफ्टी के चार्ट को देखें दोस्तों, तो निफ्टी क्या बता रहा है, चलते हैं सबसे पहले डेली चार्ट को हम लोग निफ्टी को लेके आएंगे और ये कर लिया निफ्टी यहाँ पर। अब देखिए निफ्टी में जो लेवल है ऑल टाइम हाई अठारह हज़ार आठ सौ नब्बे के आसपास का चल रहा है, जब तक उसके ऊपर सस्टेन नहीं करे तब तो, तो दिक्कत है। इसने एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का सपोर्ट, आप यहाँ पे देखिए एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था उसको भी ब्रेक डाउन कर दिया डेली के चार्ट पे, और ये सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो अपने लो देखें तो अठारह छह सौ पचास के आसपास का, क्लोज छह सौ पैंसठ, तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है लो और क्लोज में, यानी कि निगेटिव माहौल है, डाउन साइड का माहौल दिखाई दे रहा है यहाँ पर। पॉजिटिव होने के लिए तो अभी इसको अठारह सात सौ के ऊपर सस्टेन करना होगा, सात सौ पचास के ऊपर सस्टेन करना होगा। तो फिलहाल अभी हम लोग इसका इंट्राडे चार्ट देखते हैं कि क्या कर रहा है। अब यहाँ से देखिए इसने एक राउंडिंग टॉप बनाया, पंद्रह मिनट की कैंडल में ही ट्रेड करता रहा और राउंडिंग टॉप वगैरह बना के ट्रेड किया। अब यहाँ से मैं एक ड्रॉ कर लूंगा इस तरह से लाइन, और ये बन गया राउंडिंग। आप देख रहे हैं ये वाला जो हाई एरिया है वहीं से गिर गया ना, तो यहाँ पर क्या करना है, हमें एक लाइन को ड्रॉ कर देना इस तरह से, इसके ऊपर अठारह सात सौ पचास, इसीलिए मैंने आपको कहा कि अठारह सात सौ पचास के ऊपर सस्टेन करना होगा। सेलिंग के लिए इसके नीचे अठारह छह सौ पचास के नीचे आप राउंड नंबर पकड़ लीजिए। तो सेल साइड पहले हम लोग देखेंगे क्या करेंगे, अठारह हजार छह सौ चालीस के नीचे आपको निकलने पर एक सेलिंग का जोन बनेगा। टारगेट नीचे की साइड में अठारह हजार छः सौ का एक टारगेट बनेगा राउंड नंबर, दूसरा अठारह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, अठारह हज़ार पाँच सौ पचास, क्योंकि उसके बाद जो सीधे सपोर्ट बनता है वो अठारह पाँच सौ पचास से अठारह पाँच सौ के आसपास का ही बनता है। हालांकि अठारह पाँच सौ के नीचे नहीं जाएंगे, यहाँ पर हम लोग पॉज ले लेंगे, स्टॉप कर सकते हैं इस जगह पे। आपको यहाँ पर अठारह पाँच सौ पचास से पाँच सौ के बीच में आते के साथ यहाँ पर आपको एक काम करना है कि यहाँ पर प्रॉफिट को जरूर बुक कर लेना है। ऊपर से आपने सेल किया तो पुट ऑप्शन लेना चाहेंगे 18,650 के स्ट्राइक प्राइस का, इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाएगा। क्लियर है? मान लेते ये इस तरह से ये बाउंस कर गया ऊपर, then तो आपको पहला एक हर्डल का सामना यहाँ पे करना पड़ेगा। इस एरिया के ऊपर निकलने पर आपकी बाइंग बनेगी अठारह सात सौ के ऊपर। तो चलते हैं, अगर ये अठारह सात सौ के ऊपर निकल जाते हैं, जाता है सो, सोमवार को, तो आपको एक बाइंग का पोजीशन बनेगा और टारगेट ऊपर के साथ में अठारह सात सौ पच्चीस, अठारह हजार सात सौ पचास, जो कि ये रेजिस्टेंस एरिया है। आपको एक बार यहाँ पे आके प्रॉफिट जरूर बुक करना है, क्योंकि ये रिजेक्शन ले रहा है ना, तो यहाँ पे आपको बुक कर लेना है। जब ये अठारह आठ सौ के ऊपर सस्टेन करेगा, सस्टेन करेगा, क्लोज करेगा, then फिर आपको नया एंट्री कर सकते हैं अठारह आठ सौ पच्चीस से लेके अठारह हजार नौ सौ के टारगेट के लिए, आठ सौ पचहत्तर भी कह सकते हैं, वहां तक के टारगेट के लिए कर सकते हैं। कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो आप जरूर कॉल ऑप्शन लीजिए अठारह हजार सात सौ पचास के स्ट्राइक प्राइस का या अठारह हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस का आप कॉल ऑप्शन लेके चल सकते हैं, ये ध्यान रखना है। इंडेक्स ऊपर तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। ऐसा अगर नहीं हुआ और ये गैप अप और गैप डाउन अगर खुल जाता है तो, तो यहाँ से अगर 200 पॉइंट गैप अप की बात करते हैं तो अठारह आठ सौ के पचास के आसपास में खुलता है। मान लीजिए अगर ये गैप अप खुल गया डायरेक्टली तो कहीं ना कहीं ये इस लेवल के आसपास में खुलेगा अठारह हजार आठ सौ पचास, ठीक है, छह सौ सड़सठ अड़सठ पर क्लोज कर रहा है अठारह हजार नौ सौ। तो अभी मैंने क्या कहा कि सेल ऑन राइज, हमें अभी फोकस करना है सेल ऑन राइज पर। जब तक ये अठारह नौ सौ के ऊपर नहीं सस्टेन करेगा हमें तेजी नहीं बनेगा, ये ध्यान रखना है आपको। तो सेल ऑन राइज करेंगे अठारह हजार आठ सौ पचास से नौ सौ के आसपास में अगर गैप अप खुलता है, टारगेट नीचे के साइड में अठारह आठ सौ पच्चीस से लेके अठारह हजार सात सौ पच्चीस और खराब होने पर अठारह सात सौ तक का लेवल बन सकता है। पुट ऑप्शन लीजिए अठारह हजार आठ सौ पचास के स्ट्राइक प्राइस का, इंडेक्स नीचे आएगा तो ये पुट ऑप्शन ऊपर जाके प्रॉफिट देगा। इनकेस अगर ये गैप अप नहीं होके अगर ये नीचे के साइड में गैप डाउन खुल गया, डायरेक्टली डाउन में आ जाता है तब तो आपको फिर यहाँ पे समझना होगा कि अगर ये अठारह पाँच सौ पर खुलता है या अठारह हजार पाँच सौ पचास पर खुलता है, ये दोनों ही जगह आपको बाइंग करना है। टारगेट के लिए आपको अठारह पाँच सौ पचहत्तर से अठारह हजार छह सौ पचहत्तर जो कि लगभग लगभग क्लोजिंग प्राइस है, वहां तक ये आने का कोशिश करेगा। कॉल ऑप्शन लेना चाहें तो जरूर कॉल ऑप्शन लीजिए आप अठारह हजार पाँच सौ पचास के स्ट्राइक प्राइस का। इंडेक्स ऊपर तो ये कॉल ऑप्शन भी ऊपर जाके आपको प्रॉफिट देगा। तो ये दोस्तों सोमवार मंडे के लिए 26 जून 2023 के लिए निफ्टी और बैंकनिफ्टी में मेरा अपना व्यू पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें। बाकी आप टेलीग्राम चैनल और rk trading mobile app को ज्वाइन कर सकते हैं लाइव मार्केट में कॉल के लिए। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।